Anthariksha Arts Academy A cube channel की ओर से आप सबका स्वागत। मैं हूं doctor Ainapurapu Ramalingeswararao, department of space, ISRO, Sriharikota. आज इस यूट्यूब चैनल में इस वीडियो के द्वारा पद भेद हिन्दी व्याकरण का अंश पढ़ेंगे। आइए पद भेद हिन्दी व्याकरण का अंश। मित्रों, आज इस वीडियो के द्वारा पद भेद हिन्दी व्याकरण की जानकारी प्राप्त करेंगे। ये तो ग्रामर मेड ईजी सीरीज है। इन सीरीज के द्वारा आप हिन्दी व्याकरण को बहुत आसान से सीख सकते हैं। आइए अब जानकारी प्राप्त करेंगे पद भेद। Please subscribe, share and forward my video. Thank you. Thank you very much. मित्रों, पदभेद के बारे में जानकारी प्राप्त करने के पहले हमें शब्द और पद का अंतर मालूम करना है। अब देखेंगे शब्द किसे कहते हैं और पद किसे कहते हैं। सार्थक ध्वनि समूह को शब्द कहते हैं। सार्थक ध्वनि समूह को शब्द कहते हैं। उदाहरण के लिए कलम, क ल म, इसमें तीन अक्षर है का ल म। इन तीनों अक्षरों को जोड़ने से और एक शब्द बनेगा मा ला का मलक। लेकिन कलम के लिए एक अर्ध है, ये तो सार्थक ध्वनि समूह है। लेकिन मलक के लिए कोई अर्ध नहीं है, इसलिए यह सार्थक ध्वनि समूह नहीं है, इसलिए कलम को हम शब्द कहते हैं। लेकिन यहाँ पद क्या है हम देखेंगे। जब शब्द वाक्य में प्रयुक्त होता है तब उसे पद कहते हैं। मैं और एक बार पढ़ता हूं। जब शब्द वाक्य में प्रयुक्त होता है तब उसे पद कहते हैं। उदाहरण के लिए मैंने बताया कि कलम शब्द है, ये तो सार्थक ध्वनि समूह है, इसलिए कलम शब्द है। उस कलम शब्द को यदि वाक्य में प्रयुक्त होने से उसे हम पद कहते हैं। उदाहरण देख लीजिए, मैं कलम से लिखता हूं। यहाँ कलम शब्द को वाक्य में हम प्रयोग किए थे, इसलिए यह पद बन गया है। यहाँ मैं कलम से लिखता हूं, इसमें कलम एक पद है।
मित्रों, अब प्रयोग की दृष्टि से शब्द के भेद, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। प्रयोग की दृष्टि से शब्द के आठ भेद होते हैं। इनको दो विभागों में हम विभाजित कर सकते हैं। एक तो विकारी शब्द है, दूसरा अविकारी शब्द है। संज्ञा यानी नाउन, सर्वनाम प्रोनाउन, विशेषण एडजेक्टिव, क्रिया वर्ब, इन चार शब्दों को हम विकारी शब्द कहते हैं। क्रिया विशेषण एडवर्ब, संबंध बोधक पोस्ट पोजीशन, समुच्चय बोधक कंजंक्शन, विस्मयादि बोधक इंटरजंक्शन और निपात, इन पांचों को हम अविकारी शब्द कहते हैं। इस प्रकार प्रयोग की दृष्टि से शब्द के आठ भेद है और निपात को भी और एक भेद लोग समझते हैं। कुल मिलाकर के इन दोनों को विकारी शब्द और अविकारी शब्द कहते हैं। तो अब देखेंगे विकारी शब्द क्या है। जिन शब्दों का रूप प्रयोग भेद के कारण यानी लिंग, वचन और कारक इनके साथ प्रयोग करते समय बदलता रहता है, उन्हें विकारी शब्द कहते हैं। जिन शब्दों का रूप प्रयोग भेद के कारण बदलता रहता है, तब उन्हें विकारी शब्द कहते हैं। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, ये चार विकारी शब्द है। उदाहरण के देख लीजिए, यहाँ संज्ञा शब्द है लड़का, बहुवचन होने पर लड़के होगा और उसके साथ यदि हम कोई कारक शब्द का प्रयोग करने से वह लड़कों बन जाएगा। इस प्रकार वचन और कारक के साथ प्रयोग करते समय लड़का, लड़के, लड़कों इस प्रकार बदलता रहेगा, इसलिए ये तो विकारी शब्द है। उसी प्रकार उस, उसे, उसी, उसी के, उसी की, उसी को। उसी प्रकार विशेषण को देख लीजिए, अच्छा, अच्छा लड़का, अच्छी लड़की, अच्छे लड़के। इस प्रकार लिंग, वचन आदि के कारण यह बदलता रहता है। उसी प्रकार रहा, रहे, रही, इस प्रकार शब्द का रूप प्रयोग भेद के कारण बदलने से उन्हें विकारी शब्द कहते हैं। मित्रों, अब देखेंगे अविकारी शब्द किन्हें कहते हैं।
जिन शब्दों का रूप प्रयोग भेद के कारण नहीं बदलता है उन्हें अविकारी शब्द कहते हैं। और एक बार मैं पढ़ता हूं, जिन शब्दों का रूप प्रयोग भेद के कारण नहीं बदलता है उन्हें अविकारी शब्द कहते हैं। क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मयादि बोधक ये अविकारी शब्द है। यहाँ कुछ उदाहरण दिया है, देख लीजिए। यहाँ, वहाँ, के बिना, के पास और क्यों की, हे अरे, ये सभी ये के क्रिया विशेषण का भेद है और उदाहरण है। और संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मयादि बोधक, इन सब के लिए एक एक उदाहरण दिया गया है। देख लीजिए, सपोज ये तो के बिना, राम के बिना या सीता के बिना, इसमें कोई बदलाव नहीं आएगा। इस प्रकार शब्दों का रूप प्रयोग भेद के कारण नहीं बदलने पर उन्हें अविकारी शब्द कहते हैं। तो अब देखेंगे आठ भेदों के एक एक करके। पहला विकारी शब्द है संज्ञा शब्द। संज्ञा शब्द की परिभाषा आप देखेंगे। किसी प्राणी, स्थान, वस्तु अथवा भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं, यानी नेम। नेम यदि होने से वह संज्ञा शब्द कहलाता है। देख लीजिए, किसी प्राणी, स्थान, वस्तु अथवा भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। उदाहरण देख लीजिए, राणा, यशस्वी, मेंढक, तोता, ये सभी नाम हैं। दिल्ली शहर का नाम, अटकानी तिप्पा, मंदिर, स्कूल, मेज, किताब, रोटी, कलम। उसी प्रकार मित्रता, दासता, पढ़ाई, चढ़ाई, ये सब भाववाचक संज्ञाएं हैं। इस प्रकार किसी प्राणी, स्थान, वस्तु अथवा भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। ये सब मित्रता, दासता, पढ़ाई, चढ़ाई, ये सभी भाव के नाम है। इस प्रकार कोई नाम वह संज्ञा शब्द कहलाता है। मित्रों, अब देखेंगे सर्वनाम। सर्वनाम की परिभाषा क्या है? संज्ञा के स्थान पर आने वाले शब्द को सर्वनाम कहते हैं। और एक बार मैं पढ़ता हूं, संज्ञा के स्थान पर आने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। उदाहरण देख लीजिए, राणा आता है, वह यहां बैठता है। इस वाक्य में वह राणा के बारे में बताया गया है। इस प्रकार राणा के स्थान पर जो शब्द आता है वह सर्वनाम कहलाता है। इधर वह सर्वनाम है। उसी प्रकार दूसरा उदाहरण देख लीजिए। दिल्ली बड़ा शहर है, वहां अनेक मंदिर होते हैं। यहाँ वहां दिल्ली के लिए प्रयोग किया गया है। दिल्ली संज्ञा शब्द है, उसके स्थान पर वहां आया है, इसलिए तो सर्वनाम है। और तीसरा उदाहरण देख लीजिए। मेज और किताब अच्छे हैं, उनको मत छुओ। उनको, ये उनको मेज और किताब के स्थान पर आया है, इसलिए यह सर्वनाम शब्द है। मित्रता को निभाओ, उससे फायदा उठा सकते हो। उससे में यहाँ मित्रता के स्थान पर आया है, इसलिए ये भी सर्वनाम है। इस प्रकार वह, वहाँ, उनको, उससे, ये सब सर्वनाम शब्द है। राजा, आ, दिल्ली, मेज और किताब, मित्रता, ये सब संज्ञा शब्द है। मित्रों, अब देखेंगे विशेषण किसे कहते हैं। संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। मैं और एक बार पढ़ता हूं। संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषता कहते हैं। अब उदाहरण देखेंगे। राना अच्छा लड़का है। यहाँ लड़का संज्ञा शब्द है, वह कैसा है? अच्छा है। दिल्ली बड़ा शहर है। शहर है, कैसा शहर है? बड़ा शहर है। इस प्रकार संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। उदाहरण के लिए यहाँ और तीसरा उदाहरण देख लीजिए। विशाल मेज और बड़ी किताब को मत छुओ, अच्छा मित्र को पाना मुश्किल है। इस प्रकार अच्छा, बड़ा, विशाल, बड़ी, अच्छा, ये सभी विशेषण शब्द है। और जो ये नील रंग में दिए गए हैं, ये सब विशेष कहते हैं। लड़का, शहर, मेज, किताब, मित्र, ये सभी विशेष शब्द हैं। इस प्रकार विशेषण संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। अब देखेंगे और एक विकारी शब्द क्रिया। क्रिया की परिभाषा क्या है? जिस शब्द से किसी काम का करना या होना पाया जाए उसे क्रिया कहते हैं। और एक बार मैं पढ़ता हूं। जिस शब्द से किसी काम का करना या होना पाया जाए उसे क्रिया कहते हैं। उदाहरण देख लीजिए। राना आम खाता है, खाता है, सो ये तो क्रिया शब्द है। रवली कल दिल्ली जाएगी, इस वाक्य में जाएगी क्रिया शब्द है। विशाल ने आज बड़ी किताब खरीदी, मैं आज सिनेमा देखता हूँ। ये सभी लिंग, वचन और कारक शब्दों के प्रयोग के अनुसार बदलते रहते हैं, इसलिए ये भी विकारी शब्द है। इस प्रकार उदाहरणों में खाता है, जाएगी, खरीदी, देखता हूँ, ये सब क्रिया शब्द है। इस प्रकार जिस शब्द से किसी काम का करना या होना पाया जाए उसे क्रिया कहते हैं। मित्रों, अब अविकारी शब्दों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। अब अविकारी शब्द क्रिया विशेषण की परिभाषा आप देखेंगे। क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द को क्रिया विशेषण कहते हैं। और एक बार मैं पढ़ता हूं, क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द को क्रिया विशेषण कहते हैं। यहाँ चार उदाहरण दिए गए हैं, पढ़ेंगे उनको। वह प्रतिदिन पढ़ता है, सरला खूब खाती है, पल्लवी अभी आती है, मोहन सुंदर लिखता है। इन चार वाक्यों में प्रतिदिन, खूब, अभी, सुंदर, ये चार शब्द क्रिया विशेषण शब्द है। क्रिया विशेषण शब्दों को वाक्य में पहचानने के लिए क्रिया शब्द को चुनकर यहाँ पहले वाक्य में पढ़ता है, सो कब पढ़ता है? प्रतिदिन पढ़ता है। और खाती है, कितना खाती है? खूब खाती है। आती है, कब आती है? अभी आती है। लिखता है, कैसा लिखता है? सुंदर लिखता है। इस प्रकार प्रश्न करने पर, यदि उत्तर मिलने पर क्रिया के साथ यदि प्रश्न करने पर उससे हमें उत्तर मिलने पर उनको हम क्रिया विशेषण शब्द कहते हैं। इस प्रकार प्रतिदिन, खूब, अभी, सुंदर, ये चार क्रिया विशेषण शब्द है। ये सभी क्रिया की विशेषता बता रहे हैं, इसलिए ये सभी क्रिया विशेषण शब्द हैं। इस प्रकार क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द को क्रिया विशेषण कहते हैं। मित्रों, अब देखेंगे और एक अविकारी शब्द संबंध बोधक के बारे में। संबंध बोधक की परिभाषा आप देखेंगे। जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम शब्दों के साथ आकर उनका संबंध वाक्य के अन्य शब्दों के साथ बताते हैं, उन्हें संबंध बोधक शब्द कहते हैं। मैं और एक बार पढ़ता हूं। जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम शब्दों के साथ आकर उनका संबंध वाक्य के अन्य शब्दों के साथ बताते हैं, उन्हें संबंध बोधक शब्द कहते हैं। अब उदाहरण देखेंगे।
विद्या के बिना मनुष्य को शोभा नहीं होती है। सरला के साथ वह काम संभव है। वन में कई प्रकार के वृक्ष होते हैं। मोहन के पास जाकर मैं सब कुछ भूल जाता हूँ। यहाँ देख लीजिए, के बिना, के साथ, में कई, के पास, ये सब संबंध बोधक शब्द हैं। के बिना विद्या शब्द संज्ञा शब्द के साथ आया है। उसी प्रकार के साथ सरला संज्ञा शब्द के साथ, में कई वन संज्ञा शब्द के साथ, के पास मोहन संज्ञा शब्द के साथ आकर वे उनका संबंध वाक्य के अन्य शब्दों के साथ बता रहे हैं, इसलिए ये सभी संबंध बोधक शब्द है। इस प्रकार जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम शब्दों के साथ आकर उनका संबंध वाक्य के अन्य शब्दों के साथ बताते हैं, उन्हें संबंध बोधक शब्द कहते हैं। इस प्रकार संबंध बोधक शब्द हमेशा संज्ञा या सर्वनाम के साथ ही आते हैं। देख लीजिए उदाहरण में, विद्या के बिना, सरला के साथ, वन में कई, मोहन के पास। इन सभी उदाहरणों को देखने से ये सभी संबंध बोधक शब्द संज्ञा शब्दों के साथ आए हैं, इसलिए ये सभी संबंध बोधक शब्द है। मित्रों, अब देखेंगे और एक अविकारी शब्द समुच्चय बोधक के बारे में। अब देखेंगे समुच्चय बोधक शब्द की परिभाषा। दो शब्दों या वाक्यांशों अथवा वाक्यों को जोड़ने वाले शब्दों को समुच्चय बोधक शब्द कहते हैं। मैं और एक बार पढ़ता हूं। दो शब्दों या वाक्यांशों अथवा वाक्यों को जोड़ने वाले शब्दों को समुच्चय बोधक शब्द कहते हैं। उदाहरण देख लीजिए, विद्या और मनीषा आज आती है। सरला को बुलाओ क्योंकि उसे मुझे मिलना है। अगर वर्षा होगी तो फसल अच्छी होगी। चाहे मोहन बड़ा हो या चाहे रहीम, मैं सब कुछ भूल जाता हूं। यहाँ देख लीजिए, विद्या और मनीषा ये दोनों शब्द हैं, ये दोनों को और जोड़ता है। उसी प्रकार सरला को बुलाओ, उसे मुझे मिलना है, इन दोनों वाक्यों को क्योंकि समुच्चय बोधक शब्द मिलाता है।
अगर वर्षा होगी, वर्षा होगी, फसल अच्छी होगी। इन दोनों वाक्यों को अगर तो समुच्चय बोधक शब्द जोड़ता है। इस प्रकार अन्य उदाहरणों में भी आप देख सकते हैं। इस प्रकार दो शब्दों या वाक्यांशों अथवा वाक्यों को जोड़ने वाले शब्दों को समुच्चय बोधक शब्द कहते हैं। यह भी अविकारी शब्द है। मित्रों, और एक अविकारी शब्द विस्मयादि बोधक के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। विस्मयादि बोधक की परिभाषा आप देखेंगे। हर्ष, शोक, आश्चर्य, घृणा आदि मनोभावों को प्रकट करने वाले शब्दों को विस्मयादि बोधक शब्द कहते हैं। मैं और एक बार पढ़ता हूं। हर्ष, शोक, आश्चर्य, घृणा आदि मनोभावों को प्रकट करने वाले शब्दों को विस्मयादिबोधक शब्द कहते हैं। उदाहरण देख लीजिए। आहा, विद्या और मनीषा आ गई है। वाह वाह, कितना सुंदर फूल है। छी छी, हर जगह गंदगी फैली गई है। बाप रे बाप, मोहन आ गया है। इस प्रकार आहा, वाह वाह, छी छी, बाप रे बाप, ये सभी विस्मयादिबोधक शब्द है, क्योंकि ये सभी मनोभावों को प्रकट कर रहे हैं। सो इस प्रकार हर्ष, शोक, आश्चर्य, घृणा आदि मनोभावों को प्रकट करने पर उन शब्दों को हम विस्मयादिबोधक शब्द कहते हैं। मित्रों, अब देखेंगे निपात। निपात क्या है, इसकी परिभाषा देखेंगे। किसी शब्द के बाद लगकर उसके अर्थ में विशेष बल डाल देने वाले शब्दों को निपात कहते हैं। मैं और एक बार पढ़ता हूं। किसी शब्द के बाद लगकर उसके अर्थ में विशेष बल डाल देने वाले शब्दों को निपात कहते हैं। उदाहरण, मेरी मदद आपको ही करनी पड़ेगी, मैं भी आपके साथ खाऊंगा, वह मुझे बोला तक नहीं, वह मुझे बोला तक नहीं, उसे तो सब कुछ मिल गया, मुझे मात्र हजार रुपये दीजिए। इन उदाहरणों को देखने से मेरी मदद आपको करनी पड़ेगी, यह वाक्य में ही जोड़ने से क्या होता है, इसमें विशेष बल आ जाता है। मेरी मदद आपको करनी पड़ेगी, इसके साथ साथ निपात जोड़ने से मेरी मदद आपको ही करनी पड़ेगी, that means उस पर बहुत बल दिया जा रहा है। मैं आपके साथ खाऊंगा, ये तो साधारण रीति से बताया गया है, लेकिन मैं भी आपके साथ कहूंगा भी यहाँ निपात है। वह मुझे बोला तक नहीं, वह मुझे बोला नहीं, लेकिन बोला तक नहीं जोड़ने से निपात है, जोड़ने से उसमें अधिक बल आ जाएगा। उसे तो सब कुछ मिल गया है, उसे सब कुछ मिल गया है, ऐसा भी कह सकते हैं। उसके साथ साथ निपात को जोड़ने से उसमें विशेष बल आ जाएगा। और उसी प्रकार मुझे हजार रुपये दीजिए, मुझे मात्र हजार रुपये, केवल केवल हजार रुपये दीजिए। इस प्रकार ये निपात से अर्थ बदलता है, उस पर विशेष बल मिल जाता है। इस प्रकार प्रयोग करने वाले ये ही, भी, तक, तो, मात्र ये सभी निपात है। मित्रों, पद भेद हिन्दी व्याकरण अंश में जो कुछ आप सीख लिए थे उनके लिए अब आपके लिए एक छोटी सी परीक्षा। रेखांकित पद का नाम बताइए। राम अच्छा लड़का है, अच्छा शब्द क्या है, ये प्रयोग की दृष्टि से आपको बताना पड़ेगा। सीता तेज लड़की है, वह रोज स्कूल जाती है। राघवी और लता बाजार जा रही है, तुम कहाँ जा रहे हो? वाह कितने फल हैं। पेड़ के ऊपर कौवा है। छी छी, यहां मैं एक मिनट भी नहीं रह सकता हूं। कुत्ता तेज दौड़ता है। मैं कल चेन्नई जाऊंगा। गाय दूध देती है। यहाँ जो रेखांकित शब्द है उन रेखांकित शब्दों का पद भेद आपको बताना पड़ेगा प्रयोग की दृष्टि से। मित्रों, परीक्षा के उत्तर इस प्रकार हैं। राम अच्छा लड़का है, एक यहाँ अच्छा विशेषण शब्द है। सीता तेज लड़की है, वह रोज स्कूल जाती है, वह सर्वनाम शब्द है। राघवी और लता बाजार जा रही है, यहाँ और समुच्चय बोधक शब्द है। तुम कहाँ जा रहे हो, जा रहे हो ये तो क्रिया शब्द है। वाह कितने फल है, वाह विस्मयादिबोधक शब्द है। पेड़ के ऊपर कौवा है, के ऊपर संबंध बोधक शब्द है। चीची, यहां मैं एक मिनट भी नहीं रह सकता हूं, इसमें चीची विस्मयादिबोधक शब्द है। कुत्ता तेज दौड़ता है, तेज है यहाँ क्रिया विशेषण शब्द है। मैं कल चेन्नई जाऊंगा, यहाँ मैं सर्वनाम शब्द है। गाय दूध देती है, इसमें देती है शब्द है क्रिया। इस प्रकार दस प्रश्नों के लिए सही उत्तर लिखने से आपको दस अंक मिलेंगे।
मित्रों, thanks for subscribing, sharing and forwarding my video. Thank you. मित्रों, यही है हिन्दी व्याकरण पद भेद। यदि आपको कोई डाउट्स होने से आप ainapurapurrao at Gmail dot com पर आप संपर्क कर सकते हैं। मेरा अनेक वीडियोस यूट्यूब में अपलोड किए गए हैं। आप डॉक्टर Ainapurapu Ramalingeswararao इस यूट्यूब चैनल पर आप लॉगिन करके इन सभी वीडियो को आप देख सकते हैं। इसमें व्याकरण के वीडियोस है और पर्सनालिटी डेवलपमेंट के वीडियोस है और दोहा, दोहा दर्शन के अनेक तरह तरह के वीडियोस है। इन सभी वीडियोस को आप देख लीजिए और अपना फीडबैक हमें भेज दिए। धन्यवाद। धन्यवाद मित्रों, धन्यवाद। जय हिंदी, जय हिंद। हम सब साथ मिलकर राष्ट्रभाषा हिंदी के प्रचार और प्रसार के लिए काम करेंगे। जय हिंद।